छात्रों के जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए जिला प्रशासन ने पहल की है, लेकिन कई निजी और शासकीय स्कूल अभी भी इसमें रुचि नहीं ले रहे हैं। कलेक्टर ने शिक्षा विभाग के अधिकारियों को ऐसे स्कूलों के विरुद्ध कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। प्रशासन के पास अब तक लगभग दस हजार आवेदन जमा हो चुके हैं। देखिए ये खास खबर।
पूर्व के वर्षों में एसटी, एससी और ओबीसी वर्ग के छात्रों को स्कूलों से ही जाति प्रमाण पत्र मिल जाते थे, लेकिन अब छात्रों को प्रशासनिक स्कूल के चक्कर लगाने पड़ते हैं। इस परेशानी को देखते हुए कलेक्टर इलैया राजा टी ने सभी शासकीय और निजी स्कूलों को आदेश जारी किए थे कि वह जाति प्रमाण पत्र के लिए किए जाने वाले आवेदन की प्रक्रिया को स्कूलों के माध्यम से ही पूर्ण करे। प्रशासन द्वारा की गई इस पहल का परिणाम यह रहा कि अब तक करीब दस हजार आवेदन जाति प्रमाण पत्र के लिए प्राप्त हो चुके हैं, लेकिन अभी भी कई ऐसे स्कूल हैं जो प्रशासन की इस पहल में रुचि नहीं दिखा रहे हैं। कलेक्टर के अनुसार ऐसे स्कूलों को और भी प्रेरित करने की आवश्यकता है।
नहीं नहीं अभी ना बिल्कुल प्रोग्रेस हो रही है। कितने भी तो बिकॉज़ ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का इनिशिएटिव है राइट तो ये तो हम लोग है ना खुद अपना इनिशिएटिव लेकर है ना ये काम करा रहे हैं समर सीज़न पे। वैसे अभी सभी स्कूल्स का तीस अप्रैल तक है ना स्कूल है ना खुले रहेगा। उसके पहले हमारी है ना यही रहेगा सारे गवर्नमेंट स्कूल्स है प्राइवेट स्कूल्स हो उनकी एस सी एस टी का है ना स्पेशली जाति प्रमाण पत्र है ना दर्ज होके आ जाए, यहाँ जाए। लोकसभा केंद्र का पोर्टल बनी हुई है, इसमें ना अलग से दर्ज हो जाए। ऑलरेडी मुझे लग रहा है अराउंड nine thousand ten thousand application है ना ऑलरेडी दर्ज हो गया है राइट सो लगातार हम लोग इसको मॉनिटरिंग कर रहे हैं एंड हमारा यही में कि थर्टीएथ अप्रैल तक है ना स्कूल से ना वापस आ जाए, संकुल प्राचार्य और है ना B R C B O है इसको है ना मॉनिटरिंग करे और एस डी एम तहसीलदार को भी बोला नीचे लेवल को मॉनिटरिंग करने का। फिर उसके बाद है ना हमारी पटवारी रिपोर्ट लगा करके डिस्पोजल का काम है वो शुरू करेंगे। माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा भी बताया गया कि ना निर्देशित किया गया कि 10 मई से 25 मई के बीच में भी है ना ऐसे कितने भी इश्यूज़ हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट लेवल पे हम लोग है ना वन ऑफ द इशू है ना ये भी रख के ना इसको भी हो सकता है कि ना अगले सत्र नए सत्र शुरू होने के पहले ही है ना हम लोग है ना काफ़ी हद तक है ना जाति प्रमाण पत्र भी है ना डिस्ट्रीब्यूशन का काम कराएंगे। स्कूल्स का भी एग्ज़ाम्स भी है, मतलब है ना एग्ज़ाम्स अभी तक चल रही थी तो डेफिनेटली उसको है ना हमको लगातार मॉनिटरिंग करना पड़ेगा, पुश करना पड़ेगा।
प्रशासन का प्रयास है कि प्राप्त आवेदनों पर 30 अप्रैल के पहले तक स्कूलों द्वारा वेरिफिकेशन मिल जाए। पटवारी रिपोर्ट मिलने के बाद एसडीएम प्रमाण पत्र जारी करेंगे। लगातार नोटिस मिलने के बाद भी कई स्कूल जाति प्रमाण पत्र को लेकर अभी भी एक्टिव नहीं है। उनके खिलाफ कार्रवाई करने के निर्देश भी कलेक्टर ने दिए हैं। Bureau report, MP news, Indore.